और
Yummy.
यकीन मानिए बहुत ही मीठी है। हेलो गाइस, नमस्कार, welcome आप सबका फिर से हमारी इस organicgreengarden channel पर और आप बने हैं मेरे साथ यूट्यूब चैनल पर। साथ में उम्मीद रखता हूं कि आप भी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं वाटरमेलन यानी कि तरबूज, और बहुत ही आसान मेथड से इसे उगाने के लिए। बहुत से लोगों के मन में ये धारणा होती है कि ये तरबूज राजस्थान के जो इलाके होते हैं वहीं पे उग सकते हैं, बट दोस्तों अगर थोड़ी बहुत मेहनत करेंगे और इसके मुताबिक अगर आप, आप इसके अकॉर्डिंग सॉइल बनाएंगे, जिस तरह की इसकी सॉइल होती है, तो आप अपने छत में भी उगा सकते हैं, जिस तरह से ये देख सकते हैं। और इसे उगाने के लिए आपको बहुत बड़े कंटेनर की भी ज़रूरत नहीं है। सिंपल से बोरी जो हमारे घर पे चावल की जो बोरी होती है वो ये इस पे आप उगा सकते हैं। लेकिन इसके लिए एक परफेक्ट हमें सॉइल बनानी पड़ती है, मिट्टी इसके लिए जो मिट्टी होती है उस तरह की मिट्टी हमें बनानी होती है। तो ये उगाने के लिए हमें अपने घर पे जब उगाते हैं तो इसे हम बहुत ही आसानी से उगा सकते हैं, मतलब ऑर्गेनिक बेस पे हम उगा सकते हैं। केमिकल खाद का भी इस्तेमाल हमें नहीं करनी होगी और साइज़ भी बहुत ही बड़े आते हैं, देख सकते हैं। बहुत ही आ, वैसे ये वीडियो मैं काफ़ी लेट से बना रहा हूँ क्योंकि इसके पौधे पूरी तरह से सूख चुकी है, लेकिन इस वीडियो पे आप बने रहें, इस वीडियो को स्किप ना करें क्योंकि बहुत ही शॉर्ट्स में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि किस तरह से आप अपने टेरेस में बोरी में भी तरबूज उगा सकते हैं और बहुत ही अच्छे मात्रा में। ये जो तरबूज अभी आप देख सकते हैं, ये जो लगी हुई है, मैं इसे आपको काट के भी दिखाऊंगा और आप देखेंगे कि किस तरह से ये तरबूज हमारी लगी है। ये आप देख सकते हैं दोस्तों, इसकी बेल पूरी तरह से सूख चुकी है, मतलब ये फ्रूट भी हमारी अब बहुत ही अच्छी से ये पक गई होगी। और अभी आप देख सकते हैं यहाँ दो हमारी फ्रूट लगी हुई है, एक देख सकते हैं, एक यहाँ हमारी फ्रूट है और एक यहाँ फ्रूट है, और एक यहाँ आप देख सकते हैं, एक यहाँ हमारी फ्रूट लगी हुई है। दोस्तों चलिए हम इसकी गमले की साइज़ हम बात कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरह की इसकी साइज़ होनी चाहिए और किस तरह की ग्रो बैग होनी चाहिए। अगर आप चाहें तो इस तरह की सिंपल बोरी में भी आप लगा सकते हैं। ये बोरी जब आप लगाते हैं तो सिर्फ एक ही बार आप इसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। बट इसकी एक और ग्रो बैग बनती है जिसे आप अमेजोन वेबसाइट से भी आप परचेज़ कर सकते हैं ऑनलाइन। वो ग्रो बैग आप जब इसे खरीदते हैं तो आप, आप उसे लगभग दो तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब वो दो तीन साल भी आपके साथ चल सकती है। आप उसमें भी लगा सकते हैं या फिर एक जो एक ड्रम भी होती है लगभग 24 या 25 इंच के, उसमें भी आप लगा सकते हैं। गहराई लगभग 25 इंच इसके लिए बहुत ही अच्छी होती है और मैक्सिमम चौड़ाई की अगर हम बात करें तो 20 या प-, 24, आ, इंच की भी अच्छी होगी। साथ में इस ग्रो बैग के नीचे में जो होल होती है, ड्रेनेज होल होती है, वो अच्छी होनी चाहिए ताकि जो अतिरिक्त पानी होगी वो सही तरीके से ड्रेन हो सके। चलिए आप बात करते हैं इसकी मिट्टी किस तरह की होनी चाहिए, सोइल।
दोस्तों, तरबूज की जो मिट्टी होती है वो रेतीली मिट्टी बहुत ही पसंद करती है, मतलब जो सैंडी सॉइल होती है उस तरह की सॉइल हमें इसके लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। तो रेतीली सॉइल बनाने के लिए हमें अपने गार्डन की सॉइल, जो सिंपल मिट्टी होती है हमारे बाड़ी या फिर खेत की जो मिट्टी होती है, उसे हमें लेनी है चालीस परसेंट। उसमें तीस परसेंट आप खाद मिला दें। खाद में आप वर्मी कंपोस्ट या गोबर की खाद आप मिला सकते हैं। बट वर्मी कंपोस्ट अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वर्मी कंपोस्ट में बहुत ही अच्छे तरह से इसमें न्यूट्रिशन होती है। वर्मी कंपोस्ट में माइक्रो न्यूट्रिएंट भी बहुत अच्छी मात्रा में है और नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटासियम भी अच्छी सोर्स होती है। इसलिए आप अगर कोशिश करें तो वर्मी कंपोस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर गोबर की खाद अगर आप, आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो फुली डिकम्पोज होनी चाहिए, मतलब पूरी गली सड़ी होनी चाहिए, वो भी एक साल पुरानी। तो उसमें आप तीस परसेंट मिला सकते हैं। और तीस परसेंट इसमें हम बालू मिलाते हैं, रेत, जिसे हम रिवर सैंड, बालू, बजरी जो हम कहते हैं। तो चलिए एक बार फिर से आप नोट कर लें, चालीस परसेंट मिट्टी, तीस परसेंट कंपोस्ट और तीस परसेंट बालू, रेत, तीनों को मिक्सअप करें और ये मिट्टी जब हम मिला करके डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छी मिट्टी होगी। ये मिट्टी में बहुत ही अच्छी तरह ड्रेनेज सिस्टम भी होगी। जब हम पानी देंगे तो वो अतिरिक्त पानी जो होगी वो निकल आएगी और जो मॉइस्ट मिट्टी को बनानी होगी वो पानी अपने अंदर में वो होल्ड कर लेगी। तो इस तरह से मिट्टी आपको बनानी है। अब इसके बाद जब पौधे हम इस पर शिफ्ट करते हैं, जब हमारे पौधे लगभग 20 या 25 दिन के पौधे होते हैं, तब इसे हमें हर 10 दिन में लिक्विड मैन्योर डालनी पड़ती है। लिक्विड खाद जो हमारे पास बनी होती है उसे हमें डालनी होती है हर 10 या 12 दिन के अंतर में। तो लिक्विड जो मैन्योर होती है उसमें हम इस लिक्विड में हमने वर्मी कंपोस्ट डाली होती है, पत्तियों की खाद और बनाना पील की लिक्विड, तीनों मिलाकर के एक हम लिक्विड बनाते हैं। ये हमारे पौधे के लिए बहुत ही अच्छी होती है ग्रोथ के लिए। तो ऑलरेडी ये हमारे पास बनी होती है, अगर आपने नहीं देखे हैं तो इसकी हमारी वीडियो बनी हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों, इस लिक्विड को हमें 10 या 12 दिन के, हर 10 या 12 दिन के बाद में हमें अप्लाई करनी है, क्योंकि इस पौधे को काफ़ी एनर्जी की ज़रूरत होती है, इसकी फ्रूट भी काफ़ी बड़ी होती है। तो साइज़ को इंक्रीज करने के लिए हमें इसे अच्छी मात्रा में न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन को प्रोवाइड करानी होगी, खाद हमें ऐड करनी होगी। इसलिए आपको पूरा प्रॉपर रूप से इसे ध्यान रखनी है। और दूसरी बात जो हमारी होगी वो वाटरिंग पे, वाटरिंग पे हमारी बहुत ही अच्छी से फोकस होनी चाहिए। ओवर वाटरिंग भी आपको नहीं करनी है। मिट्टी पे इतनी इतनी अच्छी से पानी आपको देनी है जो कि सिर्फ मिट्टी मॉइस्ट रहे। ऐसा नहीं कि हम हर वक्त उसमें पानी दे रहे हैं और मिट्टी को पूरी तरह से गीला कर दे रहे हैं, ऐसा आपको नहीं करनी है। मिट्टी ऊपर की सरफेस एरिया जब हमारी पूरी सूखेगी तभी आपको वाटरिंग करनी है। और, और ध्यान रहे इसे वाटरिंग की कमी नहीं होनी चाहिए। अगर एक बार पानी की कमी होती है तो ये पौधे हमारे थोड़े स्ट्रेस में चल जाते हैं, जिससे फ्लावरिंग ड्रॉप होने लगती है, फ्रूट जल्दी नहीं बनेगी। इसलिए प्रॉपर रूप से ख्याल रखनी है, ओवर वाटरिंग भी नहीं करनी है और मॉइस्ट मिट्टी में हमें नमी जो है बनी रहनी चाहिए।
दोस्तों, इस बार हमने रासायनिक खाद का।
इस्तेमाल नहीं की है, जैसे यूरिया, डीएपी और जो पोटास होती है, इस बार हमने इस्तेमाल नहीं किए। सिंपल से जो खाद हमारे घर पे होती है उसी को इस्तेमाल करके हमने इस बार इस फ्रूट को उगाया है और रिजल्ट भी अच्छी मिली है।
तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप भी कोशिश कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारी ग्रो बैग में उगाने की प्रोसेस। ग्राउंड में अगर आप इसे ज़मीन में लगाते हैं तो इसकी रिजल्ट और भी अच्छी होगी। तो चलिए दोस्तों इस तरबूज को काट के देख लेते हैं ये पकी है या नहीं पकी और इसकी टेस्ट क्या है। बहुत से लोगों पूछते हैं कि इसकी लगाने की जो बेस्ट सीज़न है वो कौन सी सीज़न है। दोस्तों सबसे अच्छी सीज़न इसकी फरवरी और मार्च है। इस समय लगाने से ये बहुत ही परफेक्ट फ्रूट आती है।
तो इसकी सही मौसम आप चुनाव करें। सही मौसम में अगर आप इसे लगाएंगे तो अधिक बीमारी भी नहीं होती है और फ्रूट भी अच्छी बनती है। तो फरवरी में आप इसकी सीडलिंग कर दें। सीडलिंग करने के तरीके बहुत ही आसान है। इसकी सीड आपको गार्डनिंग शॉप में मिल जाएगी। आप इसे सीडलिंग लगभग बारह घंटे पानी में डीप कर देनी है। जब सीड्स उसे पैकेट से जब आप निकालते हैं तब उसे पानी में डुबो करके हमें रखनी होती है बारह घंटे के लिए। फिर उसे सुबह आप उसे सोयल बना करके आप उसे उसमें सीडलिंग डाल सकते हैं, मिट्टी में सीड को आप लगा सकते हैं। बहुत ही जल्दी ये पौधे बन जाते हैं, लगभग पाँच से छः दिन के बाद वो पौधे बन जाएंगे। फिर आप उसे वहाँ से लगभग पंद्रह से बीस दिन के अंदर में आप उसे शिफ्ट कर सकते हैं जहाँ आप लगाना चाहें, गमले में, कंटेनर में या फिर ग्राउंड में आप लगाना चाहें तो आप शिफ्ट कर सकते हैं। और इसी तरह आप अगर इसे केयर करेंगे तो फ्रूट लगेगी। चलिए वीडियो को और लंबी नहीं करते, इसे काट के देखते हैं और देखते हैं कि किस तरह की ये फ्रूट हमारी हुई है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले इसे हम काट करके थोड़ी आ, पानी से हम इसे वॉश कर लेंगे, उसके बाद काट के देखेंगे क्योंकि बहुत सारे डस्ट भी लगी हुई है।
तो ये रहा दोस्तों फ्रूट को हमने तोड़ ली है और अब बच्चे की खुशी और इसकी उत्साहित आप देख सकते हैं, बहुत ही खुशी मना रही है। वाकई में ये इस तरह की खुशी हमें लगती है जब ये फ्रूट हमारे घर पे लगती है और धीरे धीरे वो छोटे से बड़े होते हैं तो देखने में काफ़ी खुशी लगती है। तो इस तरह से बच्चे भी खुश हैं और ये हमें कई दिन से प्रेस कर रहे कि चलिए पापा इस फ्रूट को हम तोड़ते हैं, ये पक गई होगी, जिस तरह से मार्केट में मिलते हैं पके हुए उस तरह से ये पक गए होंगे। तो आज इसकी बात हमने कंप्लीट कर दी है और अभी आप देख सकते हैं।
चलिए चलिए ये हमारी हो गई है तरबूज। अब चलिए मैं इसे काट के आपको दिखाता हूँ। चलिए अब इसे हम काट लेते हैं, देखते हैं कि क्या हमारी तरबूज की हालत है। मुझे तो बहुत ही अच्छी दिखाई पड़ रही है दोस्तों। चलिए, वाह, ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से ये पकी हुई है और देखने में भी कुछ देख सकते हैं नेचुरल लग रही है। बाज़ार से जब आप लेकर आते हैं तो बहुत अधिक रेड करके भी दिखती है, तो वो केमिकल का असर होता है। केमिकल जब हम इसे देते हैं तो फ्रूट को बहुत ही तेज़ी से वो पकाती है। ये आप देख सकते हैं किस तरह से हमारी हुई है। चलिए चलिए इसे दो भाग में हम टुकड़े कर लेते हैं। और ये रहा आपके लिए, क्योंकि आपने भी काफ़ी मेहनत की है। आइए कैमरामैन आप भी इसकी मज़ा आप ले सकते हैं और ये खा के हमें बताएं कि किस तरह से लगी है। तो ये रहा आपके लिए, क्योंकि आपने भी काफ़ी मेहनत की है। बीच बीच में वाटरिंग ये भी कर दिया करते थे, जिससे हमारे पौधे बहुत ही अच्छे से ग्रो की है। आइए इधर, बहुत ही स्वादिष्ट है दोस्तों, और
Yummy.
यकीन मानिए बहुत ही मीठी है। अगले बार मैं भी आ, आपको भी इनवाइट करूँगा, क्योंकि नेक्स्ट सीजन में जब इसे मैं ग्रो करूँगा तो थोड़ी अधिक मात्रा में ग्रो करने वाला हूँ। दो चार बोरी में मैं लगाऊँगा, जिससे बहुत ही अच्छी मात्रा में हमें फ्रूट लग सकती है। और इस तरह से आप भी उगा सकते हैं दोस्तों। बहुत ही मीठी है ये, अधिक आपको मेहनत नहीं करनी है, सिर्फ गोबर की खाद और बीच बीच में लिक्विड मैन्योर हमें डालने पड़ती है, जिसमें आप देखेंगे बहुत ही जल्दी लगभग 35, 40, 45 दिन के अंदर में ये फ्रूट को आप ले सकते हैं। तो जरा आप समझ सकते हैं कि एक बोरी में जब हमें तीन, तीन फ्रूट मिलती है तो दो चार बोरी में मिलेंगे तो हम अपने छत पर भी बहुत ही आसानी से अपने मज़े लेने के लिए इस तरह के फ्रूट को दे सकते हैं। दोस्तों इसकी एक और वीडियो हमारी बनी हुई है, टाइम टू टाइम इसकी ग्रोथ हमने दिखाई है, इसकी इस प्लांट को किस तरह से हमने बढ़ाई है और किस तरह से जब हमने फर्टिलाइज़ की है, तो पूरी डिटेल के साथ वो वीडियो है। मैं अपने लिंक इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, आप चाहें तो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे अगले किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and see you. दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को जरूर आप लाइक करिएगा, देन चैनल पर अगर आप नए होंगे तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं आपके साथ टाइम टू टाइम लेके आता हूँ। साथ में आप देख सकते हैं बेल आइकन जो है उसे भी आप प्रेस कर ले, प्रेस करके ऑल ऑप्शन में आप सेट कर ले, जिससे कि हर अपडेट आने वाली मेरी आ, जो भी अपडेट वीडियो आएगी आपके मोबाइल पे सबसे पहले नोटिफिकेशन के द्वारा मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अगले किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye and see you and take care.